Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं कि जो कंपनीज Over-valued हैं, यानी कि जो कंपनीज बहुत ज़्यादा हाई पी पर चलती हैं, 100, 150, उन कंपनीज में ट्रेड कैसे किया जाए, कौन सी स्ट्रेटजी उन कंपनी में अप्लाई की जाए और किस तरीके से उसमें पैसा कमाया जाए, क्योंकि ये कंपनीज जनरली काफ़ी हाई स्विंग्स में चलती हैं एंड अपॉर्चुनिटी लगातार देती हैं। और बहुत बार ऐसा देखा गया है कि आ, काफ़ी हाई क्वालिटी कंपनीज का पी रेशो बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो आ, जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर बात करें अगर, तो एवेन्यू सुपर मार्ट है, जैसे डी मार्ट भी इसको कहते हैं, और इसका पी रेशो अभी 96.7 है और 96.7 तो अभी है, लेकिन अगर हम एक साल पहले देखें, टू इयर्स पहले, तो ये 200 के आसपास तक गया था। इवन जो इसका मीडियन है आ, वो 137 के आसपास है। अब इतने हाई पी पर ट्रेड करना और अगर इस कंपनी को छोड़ दिया जाए तो इसमें जो अच्छी खासी अभी तक आज तक जो अपॉर्चुनिटीज आई हैं, जो ये रैली आई है, फिर उसको कैसे कैप्चर किया जाएगा। तो ये एक कंफ्यूजन सा रहता है हमेशा कि किस तरह से ट्रेड करें। एक और जैसे हम कंपनी की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल हम नेस्ले की बात करते हैं। अब नेस्ले की जब भी हम बात करें तो ये हमेशा हाई पीई पर मिलेगा। 83 का अभी पीई है और अगर हम पीई रेशो पर यहाँ पर क्लिक करें और आप 5 इयर्स का ये डेटा देखो तो 77 तो पीई मीडियन है और कहां तक जाता है 86, 87, 87 और अभी कितना है 83। तो इसमें कैसे ट्रेड किया जाए। इसी तरह से प्रॉक्टर एंड गैम्बल है, पीजीएचएच, ये 78 के पीई पर है और ऐसा कोई एक मीन्स कोई एक ऐसा शेयर नहीं है, इस तरह के बहुत सारे हाई क्वालिटी शेयर्स हैं जिसमें पी रेशो बहुत ज़्यादा हाई है और ऐसे में डर लगता है। तो अदानी ग्रुप के भी जो बहुत सारे स्टॉक्स हैं, जो डेट फ्री कंपनीज हैं, उन कंपनीज में भी सेम ही चीज अप्लाई होती है कि वो यहाँ पर Over-valued तो हैं लेकिन क्वालिटी है। क्वालिटी किस सेंस में है कि काफी मींस बारिंग वन और टू कंपनीज, बाकी सारी कंपनीज में बिल्कुल भी डेट ज्यादा नहीं है, हाई आरओसीई है, प्रॉफिटेबिलिटी लगातार बढ़ती जा रही है और इन फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है। तो कैसे ट्रेड करें, यहां पर कौन सी ऐसी स्ट्रेटजी अप्लाई की जाए। देखो यहाँ स्ट्रेटजी मैंने बहुत सारी सिखाई हुई हैं, जो आ, अपना कोर्स है वो भी डला हुआ है, आप उसमें जाकर चेक करोगे तो काफी सारी स्ट्रेटजीज हैं। अब स्ट्रेटजीज कौन सी अप्लाई करनी है, हम यहाँ पर कोई भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं in high quality high PE companies के ऊपर। यहाँ दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन होना जरूरी है, सिर्फ और सिर्फ हाई पीई पर नहीं जाना, हाई क्वालिटी हाई पीई दोनों चीजें जरूरी हैं। तो आ, इसमें हम कोई भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उस स्ट्रेटजी के बेस पर जो भी चार्ट पैटर्न बने, ध्यान से समझना, उस स्ट्रेटजी के बेस पर जो भी चार्ट पैटर्न बने उसका technical target life time high से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर टेक्नो अगर टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बेस पर technical target life time high से ज्यादा है तो वहां थोड़ी सी मुश्किल है, क्योंकि हाई पीई स्टॉक्स में लाइफ टाइम हाई के ऊपर जाना हो सकता है कि आ, काफी ज्यादा टाइम लग जाए इस पर्टिकुलर सिनेरियो में, क्योंकि पीई ऑलरेडी हाई है।
लेकिन अगर पी हाई है और technical target life time high से नीचे होता है तो हम उसमें ट्रेड कर सकते हैं, उसमें किसी भी तरह का रिस्क मुझे नजर नहीं आता। उसका एक और रीजन है कि लाइफ टाइम हाई से नीचे नीचे कोई ना कोई बड़ा प्लेयर जरूर वहां पर ऊपर के प्राइसेस पर भी फंसा होगा, ऑपरेटर्स की भी कुछ ना कुछ बाइंग ऊपर के प्राइसेस पर हुई होगी एंड लास्ट टाइम भी लाइफ टाइम हाई ऑपरेटर ही लेकर गया होगा। और जब ऑपरेटर ही लेकर गया है तो उसको पता है कि इस पर्टिकुलर लेवल तक, जहां तक last time life time high गया था वहां तक ले जाना उसके कैपेबिलिटी में है, उसके कैलिबर में है, वो सक्षम है वहां तक ले जाने में, तो दोबारा से वहां तक ले जाने में जरूर अटेम्प्ट करेगा। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूं, हम यहां पर वापस से एग्जाम्पल लेते हैं, डीमार्ट का ही एग्जाम्पल लेते हैं, Avenue Supermart is the company name, और यहाँ पर पी रेशियो हंड्रेड के आसपास है, 96.7 है, हमने इस बात को समझ लिया। लेकिन एक अच्छी क्वालिटी कंपनी है, debt equity ratio is just 4%, ROC 20%, promoter holding 75% and जो इसका ट्रैक रिकॉर्ड है 10 इयर्स में रेवेन्यू का 20 टाइम्स होना एंड नेट प्रॉफिट का ऑलमोस्ट 35, 40 टाइम्स होना, 10 इयर्स में 40 टाइम्स प्रॉफिटेबिलिटी का होना। So this is a high quality high PE company. अब इसमें ट्रेड कैसे करें? अब जैसे मैंने बताया कि लाइफ टाइम हाई पर से ऊपर अगर टेक्निकल टारगेट जाता है तो वहां पर ट्रेड करना मेरी समझ से बाहर होता है। जैसे हम बात करें यहां कि एक ये कप विद हैंडल पैटर्न बना बना, आप ध्यान से समझना इस कप विद हैंडल पैटर्न को, और कप विद हैंडल पैटर्न के केस में हमारा जो टेक्निकल टारगेट यहां से हम इसको पिक करते हैं और टेक्निकल टारगेट निकल कर आता है ये ऑलमोस्ट 5849 के आसपास आता है, लेकिन यहां से ब्रेकआउट हुआ और वो ब्रेकआउट कंफर्म नहीं हुआ। ये ब्रेकआउट कंफर्म नहीं होना क्या होता है, ये भी मैंने जो क्लास की वीडियो डाली हुई है, हिंदी वाला सेशन डाला हुआ है, उसमें मैंने बताया हुआ। अलग से मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें आप इस चीज को कंफर्म कर सको कि ब्रेकआउट होने के बाद में उसमें कंफर्मेशन होना जरूरी होता है, फेक ब्रेकआउट से कैसे बचें। तो अगर सपोज यहां पर ये टारगेट होता और ब्रेकआउट कंफर्म होता तो ये with in life time high था, हम इस ट्रेड को ले सकते थे, लेकिन आ, क्योंकि कंफर्म नहीं हुआ तो हमने इस ट्रेड को नहीं लिया। अब हम वापस से आते हैं। अभी बाकी मैंने आपको एक और स्ट्रेटजी सिखाई हुई है जिसको हम रेंज बाउंड trading strategy कहते हैं, और उस रेंज बाउंड trading strategy में जो मूवमेंट है आ, वो कम से कम 20% की होनी चाहिए and there should be 3 times upside in the same range. So this is one, and दूसरी बार यहां पर गया, सेकंड टाइम, थर्ड टाइम फिर से नीचे टच किया, यहां पर गया, एंड फोर्थ टाइम वापस से इसने यहां पर इसको टच किया। अब ये यहां पर 3 टाइम्स हो चुका है, तो वापस से इसका पूरा यहां पर टारगेट आता है जो इस रेंज का अपर लाइन है, रेंज का जो अपर लेवल है दैट इज 4063, और currently stock price is trading है 3531। तो वैसे तो इसको इस स्ट्रेटजी के बेस पर परचेज कर लेना चाहिए था, फिफ्टींथ मार्च 2023 को, लेकिन अभी उतना भी बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया और हमें पता है कि अभी भी जो बचा हुआ पोटेंशियल गेन है वो 15% है, तो इसको इस स्ट्रेटजी के बेस पर ट्रेड किया जा सकता है। ये बड़ा सिंपल सा तरीका है। अब जब इसको हम, और इसमें जो टेक्निकल टारगेट है वो लाइफ टाइम हाई के अंदर अंदर है, तो हम इस तरह से इसको ट्रेड कर सकते हैं। अब जैसे मैं एक और तरीका बताता हूं आपको, सेम ही स्ट्रेटजी के बेस पर। सपोज फॉर एग्जाम्पल ये स्टॉक प्राइस ट्रेड करते हुए हमारा इस लेवल तक चला जाता है, दैट इज 4600 के आसपास, और 4600 के आसपास अगर ये टारगेट हमारा जाता है, प्राइस चला जाता है, तो आ, हमारी ये रेंज दोबारा से बन सकती है 3300 से लेकर 4600 तक, and this time this range is 38%। तो इस केस में क्या होगा, ऊपर टच किया, वापस से मान लो नीचे आता है और वापस से नीचे आते हुए सेम रेंज में स्टॉक प्राइस आ जाता है। तो अभी आ, पहले से देखेंगे तो वन अपसाइड मूवमेंट इस बड़ी रेंज की, second upside movement second time और थर्ड टाइम ये अगर ये चला जाता है और वापस से नीचे आ जाता है तो तो दिस टाइम जैसे पिछली बार हमारा यहां पर टारगेट था 20% के आसपास का जो ये रेंज बनी थी, this time there could be a target of 38%। अगर वापस से नीचे आए तो यहां पर लिया जाएगा। और क्योंकि हाई पी रेशियो है और टेक्निकल टारगेट हमारा इसका with in life time high है, लाइफ टाइम हाई से ऊपर नहीं है, then we can trade based on this. तो ये बड़े सिंपल से आसान से तरीके हैं। हाई पीई रेशियो वाले कंपनीज को लाइफ टाइम हाई से ऊपर ट्रेड करना कई बार हो सकता है कि वो थ्री फोर इयर्स के लिए वापस से ऊपर जाए ही नहीं और हमारा पैसा फंसा रह जाए, लेकिन लाइफ टाइम हाई जिस ऑपरेटर ने एक बार बनाया है वो वहां तक दोबारा लेकर जाने की पूरी पूरी यहाँ पर उम्मीद रखता है, और खासतौर से जब जब कोई टेक्निकल चार्ट पैटर्न वहां पर बना हो। तो high PE high quality stocks में जब भी ट्रेड करें किसी भी स्ट्रेटजी को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि उसका जो टेक्निकल टारगेट निकल कर आए वो लाइफ टाइम हाई से नीचे ही आए। That is the very simple uh, way uh, to trade in high quality high PE stocks. यहाँ पर uh, सभी स्टॉक्स में काम करने का सेम तरीका कभी नहीं हो सकता। जो स्टॉक्स बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड करते हैं वहां पर डिफरेंट कंडीशंस देखनी होती हैं, जो हाई पीई ट्रेड पे ट्रेड करते हैं उनमें डिफरेंट तरीका यूज करना होता है, जो बैंकिंग स्टॉक्स हैं उनमें डिफरेंट पीई अप्लाई होता है, जो टेक्नोलॉजी स्टॉक्स हैं वो डिफरेंट होते हैं, जो हाई ग्रोथ स्टॉक्स हैं वो डिफरेंट तरीके से ट्रेड होते हैं, और जो लॉस मेकिंग कंपनीज हैं वो बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से ट्रेड होती हैं। यहाँ पर सीखते रहने की जरूरत है, मैं सिखाता रहूंगा, आप सीखते रहिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहिए, उनका भी रिच बनना जरूरी है। सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब कराना है। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।